नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अनुष्का राय और आप देख रहे हैं NewsHalChalIndia।
झाबुआ किसानों को अन्नदाता नहीं कहा जाता, वह अपनी मेहनत की फसल बचाने के लिए किसी भी हद तक संघर्ष कर सकते हैं। ऐसा ही कुछ इन दिनों सेमलिया, बड़ा माखन, कोई बामन, सेमलिया व वडालिया के किसान कर रहे हैं। धर्मपुरी गांव में अनास नदी का बैराज भरा गया तो उनके खेत में छह फीट जल तो उनके खेत में छह फीट तक पानी भर गया। इसमें उनकी पकी पकाई फसल जलमग्न हो गई। लेकिन किसानों की जिद है कि वह अपनी मेहनत को पानी में नहीं डूबने देंगे, इसलिए वह पाँच से छह फीट पानी में डूबकर मूंगफली और मक्के की फसल को बचाने की कोशिश में लगे हैं। चारों गांव के एक सौ पैंतीस किसानों की चौंतीस एकड़ जमीन डूब क्षेत्र में आ गई है। दस दिन पहले प्रशासन ने बैराज में पानी भरना शुरू किया तो इन किसानों की फसल भी पानी में डूब गई, जिसे बचाने का वह संघर्ष कर रहे हैं। किसानों का अब तक मुआवजे का इंतजार है। मुआवजे की प्रक्रिया एसडीएम कोर्ट में चल रही है। शहर के सैंतालीस करोड़ की पेयजल योजना के तहत धर्मपुरी गांव में अनास नदी पर बनाए गए बैराज के गेट बंद करने से इसमें तीन सौ बाईस दशमलव पाँच जीरो फीट तक पानी भरा गया है। पानी का बहाव लगातार होने से दो गेट खुले रखे गए हैं। दस दिन पहले प्रशासन ने पानी भरना शुरू कर दिया। इसका बैक वाटर तकरीबन पंद्रह इसका बैक वाटर तकरीबन पंद्रह किलोमीटर तक है। बैराज में पानी भरने से चार गांवों के एक सौ पैंतीस किसानों की चौंतीस एकड़ जमीन डूब गई। नदी ने नदी से उस पार दस से बारह मकान बने हुए हैं और रास्ता बंद हो चुका है, इसलिए गांव वालों ने लंबी रस्सी बांधकर ट्यूब के जरिए आना जाना कर रहे हैं। गांव वासियों का कहना है कि रात मजरात कोई बीमार हो जाता है तो हम इसी ट्यूब पर बिठाकर नदी पार करवाते हैं और बच्चे स्कूल जाते हैं तो हम बच्चों को ट्यूब पर बिठाकर इस पार निकालते हैं।
साहब।
क्यों आ रहा हो ऐसा?
जी साहब, मेरा खेत उधर है और मकान उधर है।
जी। अच्छा, तो इससे ट्यूब से आते जाते हैं, ऐसा क्यों करना पड़ रहा है?
हाँ जी साहब। जी साहब, ये पानी भर गया डैम का इसलिए।
देखो।
रोड नहीं है क्या से ना
जी, और उधर रोड तो है ही नहीं।
हाँ, पहले था रोड क्या उधर जाना ना,
हाँ। नहीं, उधर पहले था वो भी डूब गया।
वो डूब गया।
हाँ, पहले था उधर थोड़ा सा रोड, वो भी डूब गया।
अच्छा, कितने घर हैं इधर?
हाँ सर, उधर घर है कम चार पांच घर है।
इधर ती, तीन घर चार घर है चार पांच घर है।
ए, एक, एक मिनट।